नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं संजीत, आपके अपने यूट्यूब चैनल होम गार्डन पे। दोस्तों, ये जो सामने स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये मेरा मिर्च का प्लांट है। और हरी मिर्च के बारे में क्या कहना, कोई भी ऐसे घर नहीं है जहाँ पे इसके बिना काम चल जाता हो। और ये तो हमारे सब्जियों में सबसे मुख्य प्रकार का सब्जी कहिए या मसाला कहिए, इसके बिना सब्जियाँ बनाना मुश्किल है। तो दोस्तों, ये जो देख रहे हैं कि मेरे बहुत सारे मिर्च फरे हुए हैं, ये मिर्च का, ये मिर्च मेरा इस पौधे में दूसरी बार फर रही है। मिर्च क्या होता है कि हरी मिर्च जो जब आप प्लांटेशन करते हैं तो एक बार फरने के बाद बंद हो जाए तो फिर उसको उखाड़ के नहीं फेंकिए। मैं भी ऐसा ही करने वाला था, तब तक मैंने देखा कि इसमें बहुत सारे फूल और फ्रूट्स आने लगे हैं दोबारा, तो मैंने इसको छोड़ दिया। और अभी आप देख सकते हैं कि इसमें कितने अच्छे अच्छे फल निकल आए हैं। यहाँ भी बहुत छोटा छोटा सा बहुत सारे पूरे पेड़ में मिर्च मेरे लगे हुए हैं। और मैंने बहुत सारे मिर्च के पौधे भी लगाए हैं। इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत बड़ा गमला लें, इसके लिए छोटे-छोटे गमलों में भी ये काम चल जाता है। यहाँ देख सकते हैं कि ये कितना सारा इसमें फूल लगा हुआ है, फल लगा हुआ है और ये दोबारा फरने वाला है। दोस्तों, आपको यकीन नहीं होगा, लेकिन मैं बता दूं कि ये मैंने चार पांच गमले में मिर्च के पौधे लगाए हैं और इसमें से मैं लगभग तीन से चार केजी मिर्च खा चुका हूँ। और ये दूसरी बार मेरा मिर्च फिर से फल दे रहा है। कोशिश करूँगा कि इसको उर्वरक बीच-बीच में देते रहूँ ताकि मेरा तीसरा बार भी मिर्च इसमें अच्छी तरह से फर सके। इसके विषय में यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई जानकारी चाहिए होगी तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके क्वेश्चन कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये मिर्च का बीज खरीदने के लिए बाज़ार में भारी भरकम पैसा खर्च करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अभी जो आप ये मिर्च का प्लांट देख रहे हैं, मैंने मसाले के लिए लाल मिर्च खरीदी थी दुकान से, उस में से एक मिर्च को मैंने गमला में मिट्टी के साथ गिरा के मिक्स कर दिया और उसमें पानी डाल दिया। उसमें हमको लगभग पचास से सौ पौधे आए। मैं ये मिर्च के पौधे अपने पास भी आठ दस लगाए और पूरे मोहल्ले में बांट दिए। और इतना अच्छा मिर्च हुआ मेरा कि शायद ही कोई सीड दुकान से भी लेने से इतना अच्छा मिर्च फलेगा। तो दोस्तों, <clears throat> आप गार्डनिंग करके कोई ज़रूरी नहीं है कि हम अच्छे अच्छे फूल ही लगाएं। यदि आपको शौक़ है फूल लगाने का तो आप फूल लगाइए बेशक, लेकिन यदि आपके पास जगह है, थोड़ा सा समय है और करना चाहते हैं तो आप अपने घर पे ही ऑर्गेनिक सब्जी यानी शुद्ध हरी ताज़ी सब्जी उगा करके आप खा सकते हैं। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अभी तक आपने यदि मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि मेरा कोई भी अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले। तब तक के लिए नमस्कार।